सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल Jrtutorials में। सो एज you know, हमारा ऑलरेडी 12th Biology का बैच शुरू कर दिया और हमने तीन लेसन कंप्लीट कर रखा है। ठीक है, कौन कौन से तीन लेसन? जो फर्स्ट लेसन है, सेकंड लेसन है और थर्ड लेसन है, ऑलरेडी हमारा पूरी तरीके से बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट हो चुका है। आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं लेसन नंबर फोर, जिसका नाम है Molecular Basis of Inheritance. ठीक है, Molecular Basis of Inheritance के इनहेरिटेंस के लिए कौन सा मॉलिक्यूल जिम्मेदार है उसके बारे में हम लोग जनरल स्टडी करेंगे इस लेसन में। इनहेरिटेंस क्या होता है वो मैंने आपको ऑलरेडी थर्ड लेसन में पढ़ाया हुआ है। ठीक है, तो जिन्होंने जिन्होंने पिछले वीडियोस नहीं देखी है, पहले के लेसन नहीं पढ़ेंगे, I recommend you कि पहले आप जाके पहले वाले लेसन भी पढ़ लेना ताकि आपको आगे वाले लेसन समझने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Molecular Basis of Inheritance. ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। एक और बात बता दूं, ये मेरा Instagram आईडी है। अगर आपको मेरे पूरे लेसन्स, मेरा पूरा सेशन पढ़ते थ्रू आपको कोई भी डाउट आता है, ठीक है, कोई भी आपको चीज है जो नहीं समझ में आती, तो आप मेरे Instagram पर आके मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, मुझसे चीजें पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको चीजें समझ में भी आ रही है तो आप भी आके मुझे अप्रिशिएट कर सकते हैं Instagram पे कि सर आपका पढ़ाया हुआ अच्छा समझ में आता है, क्योंकि एक टीचर के लिए क्या है यार, उनको उनके बच्चों को सारी चीजें समझ में आए वही उनके लिए बहुत बड़ी बात है। ठीक है, तो आज लेक्चर नंबर वन स्टार्ट कर रहे हैं इस लेसन को। इस लेसन में हम लोग कौन कौन सी चीजें पढ़ेंगे वो जरा सा देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग अपने लेसन की तरफ बढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं इस लेसन में search for the genetic material. अब पहले पहले जैसा मैंने आपको बताया था कि मेंडल को नहीं पता था, थर्ड लेसन में हम लोग ने पढ़ा था ना मेंडल के एक्सपेरिमेंट में, तो मेंडल ने कहा था कि कोई चीज है, ठीक है, कुछ ऐसी चीज है जो ट्रांसफर हो रही है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, ठीक है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, वो क्या है, वो कौन सा जेनेटिक मटेरियल है जो ट्रांसफर हो रहा है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, वो हम लोग को पता करना था। तो मेंडल ने उसका नाम फैक्टर रखा था, ठीक है, वो उस चीज का नाम फैक्टर रखा था। तो बाद में अभी हम लोग को पता है ना कि ये सारी चीजें डीएनए होती है ना, डीएनए हमारे जो जीन होते हैं वो ट्रांसफर होते हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, जिसकी वजह से जो कैरेक्टर्स हैं वो एक बच्चे में निकल पाते हैं। ठीक है, कैरेक्टर जो होते हैं वो शो होते हैं बच्चे के अंदर, वो कहां से आ रहे हैं, उसके पेरेंट्स से आ रहे हैं, ठीक है, उसके मदर से आ रहे हैं, उसके फादर से आ रहे हैं, वो सारी चीजें आ रही है। तो वो कौन सी चीज ट्रांसफर हो रही थी वो हम लोग को अभी तक नहीं पता थी। तो कैसे फाइंड आउट हुआ, ठीक है, कैसे पता चला पता चला लोगों को कि DNA is a genetic material, DNA genetic material है, वो हम लोग पढ़ेंगे इस वाले टॉपिक में। तो इस वाले टॉपिक में जनरली हम लोग तीन एक्सपेरिमेंट्स के बारे में पढ़ने वाले, ठीक है, तीन एक्सपेरिमेंट हम लोग पढ़ेंगे, वो पढ़ाऊंगा आज, हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में। फिर नेक्स्ट अगर हम लोग आए तो डीएनए जब हम लोग को पता चल गया कि अच्छा ये होता है जेनेटिक मटेरियल, तो उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि डीएनए पैकेजिंग और डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में। ठीक है, डीएनए कैसे पैकेज हुआ है हमारे सेल्स के अंदर, क्योंकि पता है अगर मैं एक सेल का डीएनए निकाल दूं, ठीक है, एक सेल का अगर मैं डीएनए निकाल दूं, उसको ऐसे लाइन से सजा दूं, तो वो अराउंड अराउंड 2.2 मीटर्स तक हो सकता है। कितना? 2.2, इतनी इतनी लंबी तो हमारी हाइट भी नहीं होती जितना लंबा डीएनए हो जाता है। ठीक है, उस 2.2 मीटर लंबे से डीएनए को हम लोग को फिट करना है एक इतने छोटे सेल में, ठीक है, इतने छोटे सेल में जिसका साइज कितना है Six metre, sorry ten point minus six metre, ten ten raise to minus six metre. इतने छोटे न्यूक्लियस के अंदर कैसे, ठीक है, इतने छोटे न्यूक्लियस के अंदर कैसे हम लोग फिट करेंगे इतने लंबे डीएनए को, वो हम लोग सीखेंगे किसमें, डीएनए पैकेजिंग में। साथ ही साथ डीएनए रेप्लिकेट कैसे होता है, रेप्लिकेट मतलब कैसा कि एक ही डीएनए से आगे चल के दो डीएनए कैसे फॉर्म हो। जैसे अगर फॉर एग्जांपल मुझे सेल डिवीजन करना है, ठीक है, मेरे बॉडी को सेल डिवीजन करना है, एक सेल से आगे चल के दो सेल बनाने हैं, तो मुझे डीएनए भी तो रेप्लिकेट कर, रेप्लिकेट करना पड़ेगा, क्योंकि दोनों सेल्स में मुझे आगे चल के क्या करना है, सेम जीन सेम डीएनए डालना है, ठीक है, दोनों सेल्स में आगे चल के सेम डीएनए डालना है, तो मुझे डीएनए रेप्लिकेशन भी पता होनी चाहिए। तो डीएनए पैकेजिंग और डीएनए रेप्लिकेशन में हम लोग वो सारी चीजें डिस्कस करेंगे। फिर नेक्स्ट हम लोग आते हैं प्रोटीन सिंथेसिस में, ठीक है, नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोटीन सिंथेसिस क्या होता है। आप जैसे मैंने आपको बताया होगा, पहले आपने ऑलरेडी टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ट्रांसलोकेशन के बारे में कि कैसे प्रोटीन बनता है। सबसे पहले डीएनए, डीएनए से डीएनए के अंदर क्या होते हैं, जीन्स होते हैं, छोटे छोटे पार्ट होते हैं, ठीक है, डीएनए के छोटे छोटे पार्ट्स को हम लोग जीन कहते हैं। फिर वो जीन सबसे पहले क्या बनाते हैं, आरएनए का सिंथेसिस करते हैं, और वो आरएनए आगे चले क्या बनाते हैं, प्रोटीन्स बनाते हैं। तो वो सारी चीजें कैसे एक पूरा एक प्रोटीन फॉर्म होता है वो हम लोग डिस्कस करेंगे प्रोटीन सिंथेसिस के अंदर, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ट्रांसलोकेशन, ऐसे बड़ी सारी चीजें हैं, उसको हम लोग डिटेल में स्टडी करने वाले इस टॉपिक के अंदर। फिर नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे जीनोम के बारे में कि आखिरकार जीनोम क्या होता है, और उस जीनोम के अंदर एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक दिया हुआ है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, ठीक है। एक प्रोजेक्ट था, बहुत सारे देशों ने कंट्रीब्यूट किया था, और उन्होंने ह्यूमन का जो जीनोम है, जीनोम इन द सेंस मतलब क्या, हमारे जो क्रोमोसोम्स है ना, उनका पूरा का पूरा क्रोमोसोम की सीक्वेंस पता कर ली गई थी इस प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। तो ये भी हम लोग पढ़ेंगे। और हमारा लेसन का लास्ट टॉपिक होगा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, ठीक है, कैसे एक डीएनए से एक डीएनए को दूसरे डीएनए से मैच किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा ना, बहुत सारे शोज में आते हैं ना, बहुत सारे शोज क्राइम वाले, तो जिसमें दिखाता है कि ये जो बच्चा है, ठीक है, ये अपने पप्पा से, ये ये इसका पप्पा नहीं है, ठीक है, ये बच्चा बोलता है कि नहीं ये मेरा, ये मेरे पापा नहीं है, मेरे ये पापा है, दूसरे पापा है, ठीक है। तो वो कैसे पता चलेगा, कैसे, तो डॉक्टर्स लोग क्या करते हैं, इसका डीएनए निकालते हैं, इसके इस पर्सन का डीएनए निकालते हैं, दोनों को रिजेंबल करते हैं। अगर दोनों का डीएनए सेम आता है, ठीक है, रिजेंबल करता है, तो क्या है, उन दोनों के बीच में कोई ना कोई रिलेशन है। इतनी बातें क्लियर है। तो वो हम लोग किसके अंदर पढ़ेंगे, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के अंदर पढ़ेंगे। तो ये है जनरल सा छोटा सा कंसेप्ट कि हम लोग को पूरे लेसन में पढ़ना कौन कौन सी चीज है। तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा first of the topic, one of the first topic, जिसका क्या नाम है, search for the genetic material. हम लोग जेनेटिक मटेरियल को अब ढूंढेंगे कि कौन सा ऐसा मटेरियल है जो ट्रांसफर हो रहा है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में। तो पहले ना लोगों को पता नहीं था, पहले लोगों को बिल्कुल भी पता नहीं था कि यार कौन सी चीजें ट्रांसफर हो रही है। जैसे जब मेंडल ने बताया ना कि फैक्टर कुछ कुछ तो फैक्टर होता होगा, ट्रांसफर होता होगा, ठीक है, तो पहले लोगों को नहीं पता था। तो पहले लोग का लगता था कि प्रोटीन है ना, प्रोटीन वो ट्रांसफर होता है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, ठीक है। पहले लोगों को लगता था कि प्रोटीन ट्रांसफर हो रहा है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन के अंदर, ठीक है। अब इस चीज को प्रूव कैसे किया जाए, इसके लिए बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हुए, ठीक है, सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट हुए। तो सबसे पहला एक्सपेरिमेंट हम लोग को पढ़ना है दी ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट। अब ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट देखो, ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट जो है ना वो जनरली जेनेटिक मटेरियल के लिए नहीं किया गया था। एक साइंटिस्ट था जिसका नाम था Griffith, he was a British.
ब्रिटिश था ये, ठीक है। तो वो क्या कर रहा था पता है, वो किसी भी जेनेटिक मटेरियल के ऊपर काम नहीं कर रहा था, वो ढूंढ रहा था निमोनिया का वैक्सीन, ठीक है। वो निमोनिया का वैक्सीन बना रहा था, वैक्सीन बना रहा था उस टाइम पे। तो हम लोग को पता है निमोनिया का जो वायरस है वो कौन से, निमोनिया जिससे कॉज होता है वो कौन से वायरस से होता है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, ठीक है। एक वायरस होता है जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, ये क्या करता है, निमोनिया को कॉज करता है। अब ये जो बंदा है ग्रिफिथ नाम का जो बंदा है, ये क्या कर रहा था, इसकी वैक्सीन ढूंढ रहा था, ठीक है, इसकी वैक्सीन ढूंढ रहा था। और जनरली इस एक्सपेरिमेंट को करते टाइम पे उसके मन में एक सवाल आ गया और उसी चीज से आगे चल के क्या हुआ, डिस्कवरी हुआ हमारे जेनेटिक मटेरियल का, ठीक है। जनरली ऐसे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं ना, कोई भी चीज हम लोग ढूंढते नहीं रहते। जैसे फॉर एग्जांपल साइंटिस्ट अलग अलग सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, अब उनको बीच में कोई डाउट आ जाता है कि अच्छा ये कैसे हो रहा है, फिर वहां से कोई एक नई चीज डिस्कवर हो जाती है, ऐसी होता है जनरली। पेनिसिलिन का भी डिस्कवरी ऐसे ही हुआ था, ठीक है, ये हुआ था, एक्सीडेंटली डिस्कवरी हुआ था। तो हम लोग को पढ़ना है कि ग्रिफिथ ने कौन सा ऐसा एक्सपेरिमेंट किया था जिसके वजह से ये सारी चीजें नोन में आई, ठीक है। कौन सा, कौन बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए थे जिसके वजह से ये सारी चीजें नोन में आई कि अच्छा भैया ये जेनेटिक मटेरियल है और ये कैसे कैसे ट्रांसफर हो रहा है। इतनी बातें क्लियर है। तो हम लोग को पढ़ना पड़ेगा ये एक्सपेरिमेंट कर क्या रहे थे। सो जैसा मैंने आप, अभी आप लोग को बताया कि ये एक्सपेरिमेंट कर रहे थे निमोनिया के ऊपर, ठीक है। निमोनिया एक बीमारी है, ठीक है, एक डिजीज है जो कॉज जाती है एक वायरस के थ्रू, जिस वायरस का नाम क्या है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिये, ठीक है। इस वायरस का नाम क्या है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिये। स्ट्रेप्टोकोकस क्यों नाम है भैया, कोकस का मतलब क्या होता है, राउंड। जो भी बैक्टीरिया से राउंड राउंड होते हैं ना, ठीक है, जो भी बैक्टीरिया राउंड राउंड होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, कोकस, ठीक है, क्या कहते हैं, कोकस बैक्टीरिया। और स्ट्रेप्टो मतलब क्या होता है कि उस राउंड राउंड स्ट्रक्चर का एक लंबा सा चेन, ठीक है, उस राउंड राउंड स्ट्रक्चर का एक लंबा सा chain. So for example this is the chain of the coccus, coccus वाले बैक्टीरिया का है चेन है, तो इनका नाम, इसीलिए इसका नाम पड़ा है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया। इतनी बातें क्लियर है। तो इसके पास इस वायरस के दो स्ट्रेन थे, ठीक है, इसके पास क्या थे, इस वायरस के दो स्ट्रेन थे। अब स्ट्रेन मतलब क्या होता है, देखो जो वायरसेस होते हैं ना, छोटे छोटे जो छोटे छोटे वायरसेस होते हैं वो बहुत ही ज्यादा रैपिडली क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, बहुत ही ज्यादा ग्रोथ ऑफ रिप्रोडक्शन दिखाते हैं। अब जिस ऑर्गेनिज्म के अंदर जितना ज्यादा रिप्रोडक्शन होगा, ठीक है, जिस ऑर्गेनिज्म के अंदर जितना ज्यादा रेट ऑफ रिप्रोडक्शन होगा उतना ही उसके अंदर म्यूटेशन भी होगा। और जब जब म्यूटेशन होता है तो उसकी बॉडी में कुछ ना कुछ चेंजेस आ जाते हैं। जैसे अभी आपने देखा होगा फिलहाल में कोविड का जो वायरस आया था, कोरोना वायरस जो आया था, तो उसके अंदर बहुत सारे आपको वेरिएंट देखने मिले थे। वेरिएंट इन द सेंस मतलब क्या, कभी आपको अल्फा वेरिएंट देखने मिला, कोई डेल्टा वेरिएंट देखने मिला, कोई डेल्टा प्लस वेरिएंट देखने मिला। इसका मतलब क्या, वो वायरस को कोविड का ही है, ठीक है, कोरोना का ही वायरस है, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे वेरिएशंस आ गए। वेरिएशंस मतलब क्या कि उसके अंदर बहुत सारे म्यूटेशन आ गए जिसके वजह से वो अलग अलग टाइप्स के हो गए, अलग अलग स्ट्रेन मिल गए उसको। तो वैसे ही इस स्ट्रेप्टोकोकस के भी इसके पास दो स्ट्रेन थे, ठीक है, इसके पास कौन से स्ट्रेन थे, दो टाइप के स्ट्रेन थे। एक स्ट्रेन था आर स्ट्रेन और एक स्ट्रेन था एस स्ट्रेन, ठीक है। आर का मतलब है रफ स्ट्रेन और एस का मतलब है स्मूथ स्ट्रेन।
ठीक है, इतनी बातें क्लियर है? ओके, तो देखो स्मूथ का मतलब क्या है कि ये जो ये जो स्ट्रेन है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया का है, इसके ऊपर एक कवरिंग प्रेजेंट होगी। इसके ऊपर क्या प्रेजेंट होगी, एक छोटी सी कवरिंग प्रेजेंट होगी। लेकिन जो रफ वाला स्ट्रेन है, ठीक है, जो रफ वाला स्ट्रेन है इसके ऊपर कोई भी कवरिंग प्रेजेंट नहीं होगी। सो ये नॉर्मल सा स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया यहाँ पे पड़ा हुआ है, इसके ऊपर कोई भी कवरिंग प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, इतनी बातें समझ में। और तो और इसका एक और नाम है, स्मूथ स्ट्रेन को ही पैथोजेनिक भी कहा जाता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, स्मूथ स्ट्रेन को ही पैथोजेनिक भी कहा जाता है। क्यों पैथोजेनिक कहा जाता है अभी आपको समझ में आएगा, जब हम लोग एक्सपेरिमेंट करेंगे ना ये, तो अभी हम लोग को समझ में आएगा। और रफ स्ट्रेन को नॉन पैथोजेनिक कहा जाता है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। इट इज अ पैथोजेनिक और ये नॉन पैथोजेनिक। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो जब भी ग्रिफिथ ने क्या किया था, इन दोनों वायरस के स्ट्रेन को लिया, ठीक है, इन दोनों वायरस के स्ट्रेन को लिया और उसको डाल दिया एक माइस के अंदर। तो मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ, यहाँ पे देखो नॉर्मल सा एस स्ट्रेन लिया उसने सबसे पहले, उसने सबसे पहले स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया का एस स्ट्रेन लिया और इस एस स्ट्रेन को क्या किया उसने, इंजेक्ट कर दिया एक माइस के अंदर। किसके अंदर इंजेक्ट कर दिया? एक माइस के अंदर। माइस मतलब समझते हो चूहा, तो चूहे के ऊपर ही नॉर्मल एक्सपेरिमेंट होते थे, तो इसको इंजेक्ट कर दिया माइस के ऊपर। अब जो एस स्ट्रेन है, ठीक है, एस स्ट्रेन क्या करता था, माइस को, माइस के अंदर निमोनिया कॉज कर देता था, जिसके वजह से माइस की क्या हो जाती थी, मौत, यानी माइस डेड, माइस जो था वो मर गया, ठीक है, माइस मर गया। क्यों मर गया भैया? क्योंकि जो एस स्ट्रेन है ना ये बहुत ही ज्यादा वायरुलेंट है। वायरुलेंट इन द सेंस मतलब क्या कि ये पैथोजेनिक है, जिसके वजह से बहुत ही ज्यादा तेजली उसको निमोनिया कॉज हो जाता है। फिर नेक्स्ट उसने क्या किया, उसने आर स्ट्रेन लिया, उसने क्या किया, ही टेक आर स्ट्रेन और सेम ये इसी स्ट्रेन को इसने इंजेक्ट कर दिया किसके अंदर, माइस के अंदर। अब उसने क्या देखा, जैसे ही उसने आर स्ट्रेन को इंजेक्ट किया माइस के अंदर तो माइस मरा नहीं, माइस बिल्कुल भी मरा नहीं, ठीक है, वो माइस विल बी अलाइव। समझ में आ रही बात? इसका मतलब जो आर स्ट्रेन है वो नॉन पैथोजेनिक है। आर स्ट्रेन क्या है? नॉन पैथोजेनिक। इतनी बातें समझ में आ रही है? तो हम लोग ये, मैं ये बोल सकता हूं कि एस स्ट्रेन जो है वो पैथोजेनिक है, ठीक है, समझ में आ रही है बात? एस स्ट्रेन क्या है? पैथोजेनिक, और आर स्ट्रेन क्या है? नॉन पैथोजेनिक। इतनी बातें क्लियर है? ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। इतना एक्सपेरिमेंट उसको समझ में आ गया, अच्छा ये बात सही है कि एस स्ट्रेन जो है वो पैथोजेनिक था, जिसके वजह से क्या हो गया कि जो माइस है वो डेड हो गया। फिर जो आर स्ट्रेन है वो नॉन पैथोजेनिक था, जिसकी वजह से माइस हमारा बचा रह गया, मजे हो गया माइस के। फिर नेक्स्ट उसने क्या किया, उसने इस एस स्ट्रेन को, ठीक है, इस एस स्ट्रेन को क्या कर दिया, गर्म कर दिया, ठीक है, एस स्ट्रेन को क्या कर दिया, गर्म कर दिया, और उसका उसको हम लोग कहते हैं हीट किल्ड एस स्ट्रेन। मतलब जैसे ही किसी भी वायरस को अगर आप गर्म करोगे, ठीक है, नॉर्मली हम लोग बोलते हैं ना गर्म पानी पीना चाहिए, क्यों पीना चाहिए, क्योंकि जब भी आप किसी भी चीज को हीट करते हो ना तो मोस्टली मोस्टली जो बैक्टीरियाज होते हैं, जो वायरस होते हैं, वो मर जाते हैं, ठीक है। तो इसने क्या किया, इस चीज को गर्म किया, एस स्ट्रेन को क्या किया, गर्म किया, जिसकी वजह से इसके अंदर जो बैक्टीरिया थे वो क्या हो गए, मर गए। तो मोस्टली यहाँ पे क्या हुआ, देखो इस चीज को इसने नाम दिया हीट किल्ड एस स्ट्रेन, मतलब उसने एस स्ट्रेन लिया है, ठीक है, उसने एस स्ट्रेन लिया है और इस एस स्ट्रेन को उसने हीट कर दिया। जैसे ही इस एस स्ट्रेन को उसने हीट कर दिया, इसके अंदर जितने भी पैथोजेंस थे, जितने भी बैक्टीरिया थे, सॉरी बैक्टीरिया बोलो, जितने भी वायरसेस थे, वो क्या हो गए, मर गए। अब इसने क्या किया, इस हीट किल्ड एस स्ट्रेन को इंजेक्ट कर दिया वापस किसके अंदर, माइस के अंदर। इसके अंदर इंजेक्ट कर दिया, माइस के अंदर, ठीक है। अब यहां पे माइस मरेगा क्या, बिल्कुल भी नहीं मरेगा, क्योंकि एस स्ट्रेन क्या हो चुका है, एस के एस स्ट्रेन के अंदर जितने भी वायरस थे वो क्या हो चुके हैं, डेड हो चुके हैं। तो इसका मतलब अब यहाँ जो माइस था वो alive, mice will be alive, मतलब वो मरा बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, माइस बिल्कुल भी मरा नहीं, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है, यहां तक हम लोग को समझ में आ गया चीजें क्या क्या हुआ। देखो यहाँ पे नॉर्मल सा दो स्ट्रेन है वायरस का, ठीक है, इस वायरस के दो स्ट्रेन है। सबसे पहला कौन सा स्ट्रेन था, एस स्ट्रेन। एस स्ट्रेन को पैथोजेनिक कहा गया। क्यों पैथोजेनिक कहा गया, क्योंकि जैसे ही उसने एस स्ट्रेन को माइस के अंदर इंसर्ट किया, उसको इंजेक्ट किया माइस के अंदर, माइस की क्या हो गई, मृत्यु हो गई, ठीक है, माइस क्या हो गया, बेचारा मर गया। फिर नेक्स्ट उसने क्या किया, जब आर स्ट्रेन लिया, आर स्ट्रेन नॉन पैथोजेनिक था। क्यों नॉन पैथोजेनिक था, क्योंकि जब उसने इंसर्ट किया आर स्ट्रेन को माइस के अंदर, तो माइस क्या हुआ, मरा नहीं, ठीक है, वो जिंदा रह गया भाई, मजे हो गए माइस के। फिर नेक्स्ट हम लोग उसने क्या किया, उसने इसी एस स्ट्रेन को, इसी एस स्ट्रेन को उसने हीट किल्ड कर दिया। हीट किल्ड मतलब क्या कि उसने उस एस स्ट्रेन को क्या कर दिया, गर्म कर दिया, जिसके वजह से जो जितने भी वायरसेस थे वो क्या हो गए, मर गए। अब जैसे ही वायरस मर गए, इस वाले स्ट्रेन को उसने वापस इंजेक्ट कर दिया माइस के अंदर, ठीक है, इस वाले स्ट्रेन को उसने वापस किसके क्या कर दिया, इंजेक्ट कर दिया माइस के अंदर। जैसे ही इंजेक्ट किया माइस के अंदर, माइस बोला भाई नहीं यार ये तो मर गया वायरस, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं थोड़ी मरूंगा, तो ये माइस क्या रह गया, जिंदा रह गया। इतनी बातें क्लियर है, नॉर्मल इतनी बातें क्लियर है, यहां तक नॉर्मल चीजें चल रही थी, ठीक है, यहां तक चीजें नॉर्मल थी। अब इसके आगे हुआ कंफ्यूजन ग्रिफिथ को। ग्रिफिथ ने क्या किया, देखो यहाँ पे इसके आगे ग्रिफिथ ने, इसको मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, इतनी बातें समझ में आ गई है ना, ये चीजें यहां पे लिख लेना। हीट किल्ड एस स्ट्रेन, जैसे ही उसने हीट किल एस स्ट्रेन को इंसर्ट किया किसके अंदर, इंजेक्ट किया माइस के अंदर, तो माइस बिल्कुल भी नहीं मरा, माइस will be alive. इतनी बातें क्लियर है। अब नेक्स्ट उसने क्या किया, ध्यान से सुनो, नेक्स्ट उसने क्या किया, ही टेक ये वाला, ठीक है, उसने ये क्या किया, हीट किल्ड एस स्ट्रेन लिया, उसने हीट किल्ड एस स्ट्रेन लिया जिससे क्या था, माइस मर नहीं रहा था, ठीक है, माइस को कोई भी निमोनिया कॉज नहीं हो रहा था। उसने हीट किल्ड एस स्ट्रेन लिया और इसको ऐड किया हमारे अलाइव आर स्ट्रेन से, अलाइव आर स्ट्रेन से। सही बात है, इतनी बातें समझ में आ रही है? नॉर्मली अभी तक क्या हुआ था, लाइव आर स्ट्रेन से कभी भी वायरस कॉज नहीं हो रहा था, ठीक है, बीमारी कॉज नहीं हो रही थी, इसका मतलब निमोनिया कॉज नहीं हो रहा था, माइस हमारा जिंदा रह जा रहा था। साथ ही साथ वैसे ही हीट किल्ड जो एस स्ट्रेन था, हीट किल जो एस स्ट्रेन था उससे भी आगे चल के कोई भी बीमारी कॉज नहीं हो रही थी। तो उसने क्या किया, normally heat kill S strain को कंबाइन कर दिया, मिक्स कर दिया किसके साथ, अलाइव आर स्ट्रेन के साथ। अलाइव आर स्ट्रेन के साथ उसने क्या किया, मिक्स कर दिया। अब ग्रिफिथ ने क्या एक्सपेक्ट किया था कि यार यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट होगा, मतलब इस, जब इस, इस वाले पोर्शन को वो इंजेक्ट करेगा माइस के अंदर तो माइस नहीं मरेगा। क्यों भाई नहीं मरेगा? क्योंकि हीट किल्ड एस स्ट्रेन वैसे भी नहीं मार रहे हैं, अभी हम लोग देखा ना हीट किल्ड एस स्ट्रेन क्योंकि मर चुका है ना यहाँ पे वायरस, तो वो नहीं मार रहा है। और साथ ही साथ आर स्ट्रेन भी क्या कर रहा था, किसी भी चीज को मार नहीं रहा था, माइस को इन्फेक्ट नहीं कर रहा था। जब इसने ग्रिफिथ ने इन दोनों को कंबाइन किया और उसको इंसर्ट किया, उसको इंजेक्ट किया किसके अंदर, माइस के अंदर, ठीक है। जब उसने इस सॉल्यूशन को इंजेक्ट किया माइस के अंदर तो उसे क्या देखने मिला, ठीक है, वो एक्सपेक्ट क्या कर रहा था कि माइस नहीं मरेगा, ठीक है, माइस बिल्कुल भी नहीं मरेगा, क्योंकि ये दोनों चीजें अगर अलग अलग रखे थे तो अभी तक ये बीमारी कॉज नहीं कर रहे थे। लेकिन इसके बाद जैसे ही ये उस, उसने ये दोनों को इंजेक्ट किया तो उसे क्या मिला, माइस की हत्या हो गई, माइस डाइड, ठीक है। अब हो गया ग्रिफिथ कंफ्यूज, ठीक है, ग्रिफिथ कंफ्यूज हो गया कि भैया ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसे कैसे हो सकता है, क्योंकि एस स्ट्रेन जो हीट किल्ड था वो एस स्ट्रेन जो है वो हीट किल्ड है ना, वो कभी भी किसी को मार नहीं सकता क्योंकि उसके अंदर पहले से वायरसेस मर चुके हैं। और जो आर स्ट्रेन है वो बीमारी कॉज ही नहीं कर रहा था, ठीक है, वो बीमारी कॉज ही नहीं कर रहा था। तो इसको पता करने के लिए कि भैया इसके अंदर क्या हुआ, इस माइस के जो ब्लड था ना उसका सैंपल लिया गया, ठीक है, इस माइस के ब्लड का सैंपल लिया गया और इसके ब्लड में पता है क्या मिला, इसके ब्लड में लाइव एस स्ट्रेन मिले, इसके ब्लड के अंदर लाइव एस स्ट्रेन मिले। समझ में आ रही है बात? इसके अंदर क्या मिले, अलाइव एस स्ट्रेन मिले। एस स्ट्रेन देख रहे हो यहाँ पे अलाइव एस स्ट्रेन तो ऐड ही नहीं किया था ग्रिफिथ ने, ग्रिफिथ ने तो एस स्ट्रेन हीट किल्ड लिया था और साथ ही साथ क्या लिया था, आर स्ट्रेन लिया था। आर स्ट्रेन कभी भी कॉज नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे जब इसका जो माइस तो डेड हो गया और माइस के जो माइस के अंदर जो ब्लड था जब उसको चेक किया गया, उसको डिटेक्ट किया गया, तो उसके अंदर क्या मिला उसको, उसको हीट किल्ड, सॉरी उसको लाइव एस्ट्रेन मिले, ठीक है, उसके ब्लड से उसको लाइव एस्ट्रेन के सैंपल मिले। तो इसका मतलब यहाँ पे ग्रिफिथ ने क्या कंक्लूड किया, ग्रिफिथ ने यह बोला कि कुछ तो ऐसी चीजें हैं, ठीक है, कुछ तो ऐसी चीजें हैं जो ट्रांसफर हुई है इस एस्ट्रेन से इस अलाइव आर स्ट्रेन के अंदर, ठीक है, इस एस स्ट्रेन से इस अलाइव आर स्ट्रेन के अंदर कुछ ऐसी चीजें ट्रांसफर हुई हैं। तो उसने क्या दिया, इसको एज अ स्टार नाम दे दिया, ठीक है, स्टार नाम नहीं दिया इस चीज को, उसने नाम दिया as a transferring factor, क्या नाम दिया? ट्रांसफरिंग फैक्टर। इसका मतलब कोई ऐसी चीज, कोई ऐसा ट्रांसफरिंग फैक्टर जरूर प्रेजेंट होगा, ठीक है, कोई ऐसा ट्रांसफरिंग फैक्टर जरूर प्रेजेंट होगा जो ट्रांसफर हुआ है किसके अंदर से, एस स्ट्रेन से। कौन सा एस स्ट्रेन था ये? हीट किल्ड एस स्ट्रेन था। हीट किल्ड एस स्ट्रेन से ट्रांसफर हुआ ये अलाइव आर स्ट्रेन में, ठीक है, अलाइव आर स्ट्रेन में ट्रांसफर हुआ, जिसके वजह से ये, इसका जो कैरेक्टर्स थे ना वो किसके अंदर आ गए, आर स्ट्रेन के अंदर आ गए, और आर स्ट्रेन इसके बॉडी के अंदर मिला। ये जो माइस है ना इसके बॉडी के अंदर आर स्ट्रेन मिला। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, समझ में आया। तो ये जनरल सा एक्सपेरिमेंट था ग्रिफिथ का। और ग्रिफिथ ने बोला कि अब अब ग्रिफिथ ने बोला कि अब अगले साइंटिस्ट जो आने वाले हैं ना भाई ढूंढो क्या है ये, ठीक है, कौन सी चीज है। ग्रिफिथ ने यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क लगा दिया कि ये ट्रांसफरिंग फैक्टर क्या होता है, ठीक है, कौन सी चीज है जो ट्रांसफर हो रही है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन के अंदर। अभी हम लोग को पता है कि ये सारी चीजें डीएनए होती है, लेकिन उस टाइम पे किसी को नहीं पता था, उस टाइम पे डीएनए के बारे में ज्यादा नॉलेज भी नहीं थी लोगों को, ठीक है। तो तीन चीजें हो सकती है जेनेटिक मटेरियल, या तो आरएनए हो सकता है, या तो प्रोटीन हो सकता है, या फिर हमारा डीएनए हो सकता है। आज हम लोग को पता है कि ये प्रोटीन हो, सॉरी, आज हम लोग को पता है कि ये डीएनए होता है, लेकिन उस टाइम पे ज्यादातर लोगों को लगता था, ज्यादातर साइंटिस्टों को लगता था कि प्रोटीन है जेनेटिक मटेरियल, प्रोटीन ट्रांसफर हो रहा है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, ठीक है। इस चीज को और ज्यादा सिंप्लीफाई करने के लिए दूसरा एक्सपेरिमेंट किया गया, ठीक है, दूसरा एक्सपेरिमेंट किया गया जो ये सॉर्ट ऑफ प्रूव कर रही थी, बहुत ही सिंपल सा एक्सपेरिमेंट था जो ये सॉर्ट ऑफ प्रूव कर रही थी कि हाँ डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है। तो उन्होंने कुछ नहीं किया, देखो सिंपल सा उन्होंने क्या किया, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए नाम किसका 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 है। तो तीन लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया था, कौन कौन से थे ये, ऑस्टवाल्ड एवेरी, ठीक है, कॉलिन मैकलॉड एंड मैकलेन मैकार्टी, ठीक है। ये तीन तीन साइंटिस्ट थे, ये नाम आपको याद करने पड़ेंगे बच्चों। तो ये तीनों लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया था, इस एक्सपेरिमेंट से शॉर्ट ऑफ प्रूव हुआ था कि हाँ डीएनए ही हमारा जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ रही है। तो इसका हम लोग पढ़ते हैं कि इन्होंने कौन सा एक्सपेरिमेंट कैसे कैसे परफॉर्म किया था। आज आओ पढ़ते हैं। इन्होंने भी सेम चीज वही लिया कि इन्होंने क्या बोला, देखो हम लोग क्या करने वाले हैं, इन्होंने तीन टेस्ट ट्यूब लिया, ठीक है, तीन टेस्ट ट्यूब लिया। देखो यहाँ पे तीनों टेस्ट ट्यूब में इन्होंने क्या किया, इन्होंने हीट किल्ड एस स्ट्रेन डाला, जैसा इन्होंने किया था अपना ग्रिफिथ ने किया था वो सेम चीज इन्होंने की। इन्होंने हीट किल्ड एस स्ट्रेन लिया और साथ ही साथ लाइव आर स्ट्रेन लिया, सही बात है, ठीक है, यही इन्होंने भी ली थी ना। तो उन्होंने हीट किल्ड एस स्ट्रेन लिया और साथ ही साथ इन्होंने लाइव आर स्ट्रेन लिया, और तीनों के अंदर सेम चीज है, ठीक है, तीनों के अंदर सेम चीज है, तीनों के अंदर हीट किल्ड, इसको मैं एच के लिख देता हूं, समझ में आ जाएगा आपको, हीट किल्ड एस स्ट्रेन साथ ही साथ लाइव आर स्ट्रेन, ठीक है, यहां पे भी सेम चीज, हीट किल्ड एस स्ट्रेन और लाइव आर स्ट्रेन। इतनी बातें क्लियर है। अब इन्होंने क्या बोला कि यार, यार देखो तीन चीजें ही जेनेटिक मटेरियल हो सकती है, या तो प्रोटीन हो सकता है हमारा, या तो आरएनए हो सकता है हमारा जेनेटिक मटेरियल, या फिर हमारा डीएनए हो सकता है। इतनी बातें क्लियर है। ये तीन चीजें ही क्या हो सकती है, जेनेटिक मटेरियल हो सकती है। तो जो चीजें ट्रांसफर हो रही है, ठीक है, जो चीजें ट्रांसफर हो रही है वही हमारा जेनेटिक मटेरियल है। यही तो अभी यही हम लोग ने पढ़ा ना, ट्रांसफरिंग फैक्टर, जो चीजें ट्रांसफर हो रही है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में वही हमारा क्या है, जेनेटिक जेनेटिक मटेरियल है। तो सबसे पहले इन्होंने क्या किया, जो सबसे पहला वाला टेस्ट ट्यूब था, ठीक है, सबसे पहला वाला टेस्ट ट्यूब था, उसमें इन्होंने प्रोटीनेज ऐड कर दिया। क्या ऐड कर दिया, प्रोटी प्रोटीनेज ऐड कर दिया। प्रोटीनेज क्या होता है, किसी भी चीज के पीछे एज लगा हो, ठीक है, इतना याद रखना, किसी भी चीज किसी भी चीज के पीछे एज लगा हो, इसका मतलब क्या है कि वो उस चीज को डिग्रेड करने वाला मटेरियल है। जैसे फॉर एग्जांपल प्रोटीनेज की बात कर रहे हैं ना हम लोग, तो प्रोटीनेज क्या करेगा, प्रोटीन को, ठीक है, प्रोटीनेज क्या करेगा, प्रोटीन को डिग्रेड कर देगा, प्रोटीन के मॉलिक्यूल को तोड़ देगा। तो अगर प्रोटीन का मॉलिक्यूल टूट गया, ठीक है, अगर प्रोटीन का मॉलिक्यूल टूट गया तो वो एस स्ट्रेन से ट्रांसफर नहीं हो पाएगा आर स्ट्रेन में। सही बात है, अगर वो एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन के अंदर ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। और इसका मतलब जब इस वाले चीज को, ठीक है, इस वाले चीज को अगर हम लोग इंजेक्ट करेंगे किसी माइस के अंदर, तो माइस नहीं मरना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर एस स्ट्रेन फॉर्म नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है इसका मतलब प्रोटीन क्या होगा, जेनेटिक मटेरियल होगा। साथ ही साथ जो दूसरा वाला था, ठीक है, दूसरा वाला टेस्ट ट्यूब था, उसमें इन्होंने आरएनएज डाल दिया, ठीक है, आरएनएज डाल दिया। आरएनएज मतलब क्या कि ये आरएनए के मॉलिक्यूल को क्या करेगा, तोड़ देगा, डाइजेस्टिंग एंजाइम है, ठीक है, it is a RNA digesting enzyme. और तीसरे वाले में उन्होंने क्या किया, डीएनएज डाल दिया। डीएनए क्या करेगा, डीएनए को क्या करेगा, सबसे पहले डिग्रेड कर देगा। तो इस चीज को हम लोग नाम दे देते हैं, चलो इसको हम लोग नाम दे देते हैं, it is a batch A, it is a batch B and it is a batch C, ठीक है। तीन उन्होंने बैच बना लिया अलग अलग। ए के अंदर क्या है, नॉर्मल सारी चीजें डाली हुई है, साथ ही साथ उन्होंने प्रोटीनेज ऐड कर दिया। जैसे ही उन्होंने प्रोटीनेज ऐड किया, इसका मतलब उसके अंदर प्रोटीन क्या हो जाने वाला है, डिग्रेड हो जाने वाला है। तो अगर प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल होता, ठीक है, अगर प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल होगा तो इसमें लाइव एस्ट्रेन नहीं मिलेंगे और माइस क्या हो जाएगा, बच जाएगा। सेम चीज इसके साथ भी कैरी करती है और इसके साथ भी कैरी करती है। तो क्या हुआ सुनो, जब उन्होंने बैच ए लिया, ठीक है, बैच ए लिया और इसको इंजेक्ट किया माइस के अंदर, तो किसके अंदर इंजेक्ट किया, माइस के अंदर इंजेक्ट किया। तो अगर प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल होता, ठीक है, अगर प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल होता तो प्रोटीन क्या कर देता, प्रोटीन को तोड़ देता, इसका मतलब माइस यहां पे अलाइव हो जाता और माइस को निमोनिया कॉज नहीं होता। लेकिन इस केस के अंदर माइस की डेथ डेथ हो गई, माइस की क्या हो गई, डेथ हो गई, माइस बेचारा परेशान। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने जब बैच बी लिया, ये बैचेस की बात हो रही है हम लोग, बैचेस मतलब क्या कि जो जो उन्होंने प्रोड्यूस किया था ना, तो जब उन्होंने बैच बी लिया, बैच बी के अंदर क्या है, ध्यान से देखो, बैच बी के अंदर भी वही सारी चीजें हैं, साथ ही साथ उन्होंने क्या ऐड किया है, डी आर एन एज, ठीक है, क्या ऐड किया उन्होंने, आर एन एज। इसका मतलब ये क्या करेगा, आर एन ए को डिग्रेड कर देगा, ठीक है, आर एन ए को तोड़ने वाला एंजाइम। तो आर एन ए जैसे ही उन्होंने डाला, आर एन ए उसने डाला, और इस चीज को जब इन्होंने इंजेक्ट किया इसके अंदर, माइस के अंदर, ठीक है। अब अगर आरएनए जेनेटिक मटेरियल होता तो आरएनए टूट जाता आरएनए की वजह से, और यहाँ पे माइस बच जाता, लेकिन यहाँ पे भी माइस की क्या हो गई, डेथ हो गई, ठीक है। इसका मतलब यहां से यह भी पता चल गया कि आरएनए भी भैया जेनेटिक मटेरियल नहीं है। नेक्स्ट हमारा बैच थ्री, ठीक है, जिसपे सारे साइंटिस्ट इनकी उम्मीद थी, इन तीनों साइंटिस्टों की उम्मीद थी। क्या था इसके अंदर, डीएनए था, ठीक है। बैच सी के अंदर क्या था, डीएनए डाला हुआ था। अब डीएनए क्या करेगा, जो डीएनए होगा, ठीक है, जो डीएनए होगा उसको डिग्रेड कर देगा, उसको डाइजेस्ट कर देगा। तो इसका मतलब अगर डीएनए से चीजें ट्रांसफर हो रही होंगी, अगर डीएनए से जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर हो रहा होगा, तो यहाँ पे माइस को निमोनिया नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर लाइव एस्ट्रेन नहीं मिलेंगे। इसका मतलब जब ये ट्रांस इसको इंजेक्ट किया गया इसके अंदर, माइस के अंदर, ठीक है, अब यहां पे क्या हुआ, ठीक है, यहां पे क्या हुआ, माइस की डेथ नहीं हुई और माइस विल बी अलाइव, ठीक है, माइस क्या हो गया, खुश हो गया। क्यों? क्योंकि यहां पे उसकी डेथ नहीं हुई। तो यहां से ये कंक्लूड किया गया कि हाँ भाई डीएनए ही सॉर्ट ऑफ जेनेटिक मटेरियल है, क्योंकि अगर डीएनए को डिग्रेड कर दिया जाए, ठीक है, डीएनए को अगर तोड़ दिया जाए तो वो ट्रांसफर नहीं हो पाएगा एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में। इसका मतलब यहां पे S live S strain, live S strain form नहीं हो पाया, ठीक है, लाइव एस्ट्रेन फॉर्म नहीं हो पाया। किस किस केस में, सिर्फ और सिर्फ सी वाले केस में लाइव एस्ट्रेन फॉर्म नहीं हो पाया। बाकी इन तीनों के केस में, सॉरी इन दोनों के केस में, फर्स्ट बैच ए वाला केस और बैच बी वाला केस, इन दोनों के केस में जब माइस का ब्लड सैंपल टेस्ट किया गया तो उसके अंदर लाइव एस्ट्रेन मिला। तो यहां से सॉर्ट ऑफ ये कंक्लूड हुआ कि हाँ भाई डीएनए ही हमारा जेनेटिक मटेरियल है। लेकिन इस एक्सपेरिमेंट को मोस्ट ऑफ द साइंटिस्ट लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। ऐसा क्यों? क्योंकि उस टाइम पे ज्यादातर हमारे पास डीएनए के लिए इंफॉर्मेशन नहीं थी, डीएनए की इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं थी। ये चीजें कब हो रही थी पता है, नाइनटीन हंड्रेड के टाइम, अराउंड 1927 में एक्सपेरिमेंट हुआ था, 1927 नहीं 1944 में आई गेस, एक बार कंफर्म कर लेना आप अपनी बुक से, 1944 में, ठीक है, 1944 में ये एक्सपेरिमेंट हुआ था। तो उस टाइम तक, ठीक है, उस टाइम तक डीएनए के डीएनए के बारे में इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं थी। तो जनरली जो चीजों साइंटिस्टों को पता नहीं थी ना, वो उस चीज में विश्वास नहीं करते, ट्रस्ट नहीं करते थे उस सारी चीजों को। तो ये एक्सपेरिमेंट तो प्रूफ करता था DNA is a genetic material, लेकिन उस टाइम पे बहुत सारे साइंटिस्टों को, बहुत सारे साइंटिस्टों ने माना नहीं ये सब बात, ठीक है। तो इसके लिए हमारा नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट हुआ जो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं, हार्शी ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट।
ठीक है, जो सॉर्ट ऑफ प्रूव करता है, ठीक है, Hershey Chase experiment, sorry Hershey Chase experiment, जो ये सॉर्ट ऑफ प्रूव करता है कि हाँ हमारा डीएनए ही, ठीक है, डीएनए ही क्या है, जेनेटिक मटेरियल है, स्टैंप लगा देता है उस चीज पे, ठीक है। तो दो साइंटिस्टों ने किया था, एक का नाम था हार्शी, अल्फ्रेड हार्शी, और दूसरी थी मार्था चेस, ठीक है। It is a girl, तो गर्ल की बातें ज्यादा मानी जाती है ना, लड़कियों की बातें बहुत ज्यादा मान ली जाती है। तो ये जो एक्सपेरिमेंट था ये सॉर्ट ऑफ प्रूफ देता है कि हाँ भाई डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है। तो क्या किया इन्होंने, मैं तुम लोगों को पहले एक चीज समझा देता हूं, बैक्टीरियोफेज क्या होता है और ई कोलाई क्या होता है। जनरली आप लोगों ने सुना होगा एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम है ई कोलाई, ठीक है, एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है ई कोलाई, और एक वायरस होता है जिसका नाम है बैक्टीरियोफेज। तो इससे, इसके नाम से कंफ्यूज नहीं होना है आप लोग को, बैक्टीरियोफेज इज अ वायरस, ठीक है, बैक्टीरियोफेज इज अ वायरस। ये वायरस करता क्या है, ये वायरस जनरली बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है। ये वायरस क्या करता है, बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है। तो हम लोग ने यहाँ पे एक बैक्टीरिया लिया है ई कोलाई, ठीक है, एक बैक्टीरिया लिया है ई कोलाई। तो ये करता क्या है, देखो सॉर्ट ऑफ नॉर्मल सा ये एक बैक्टीरिया है और ये इसका सेल है, ठीक है, it is a bacteria of E coli. इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। अब होगा क्या, देखो बैक्टीरियोफेज का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, मैं आपको दिखाता हूं बना के, कुछ ऐसा सा दिखता है बैक्टीरियोफेज, जिसमें इसके ऊपर ये ऊपर की एक कवरिंग होती है जिसे हम लोग कैप्सिड कहते हैं, और ये कैप्सिड बना हुआ है प्रोटीन से। ये कैप्सिड किससे बना हुआ है, प्रोटीन से बना हुआ है। फिर इसी प्रोटीन की यहां से एक लेयर होती है और यहां पे इसके ऐसे पैर से होते हैं, दिख रहा है, कुछ एलियन सा दिख रहा है ना ये। और ये जितना भी स्ट्रक्चर दिख रहा है ये सारा का सारा किससे बना हुआ है, प्रोटीन से बना हुआ है। इस कैप्सिड के अंदर, ठीक है, इस कैप्सिड के अंदर यहाँ पे इसका डीएनए पड़ा हुआ होता है, यहाँ पे इसका यहाँ पे डीएनए पड़ा हुआ है, तो it is a DNA, it is a, इतनी बातें क्लियर है। So it is a virus, ठीक है, ये क्या है, ये बैक्टीरियोफेज वायरस है। क्या है ये, बैक्टीरियोफेज वायरस है। और ये वायरस सिर्फ और सिर्फ इंफेक्ट करता है किसको, बैक्टीरिया को। तो यहां पे हम लोग ने क्या लिया, एक बैक्टीरिया लिया ई कोलाई, ठीक है, एक बैक्टीरिया लिया ई कोलाई और उसको देखा कि बैक्टीरियोफेज उसके ऊपर क्या करता है। तो बैक्टीरियोफेज जनरली क्या करेगा, यहां से ये अपने जेनेटिक मटेरियल को इसके अंदर डाल देगा, ठीक है, अपने जेनेटिक मटेरियल क्या करेगा, इसके अंदर डाल देगा। आज हमें पता है कि ये जेनेटिक मटेरियल डीएनए, पहले नहीं पता था, तो ये एक्सपेरिमेंट थोड़ी पता करना है हम लोग को। तो जनरली होता क्या है वो पहले आप समझ लो। ये क्या करेगा, नॉर्मली अपने जेनेटिक मटेरियल को इसके अंदर इंसर्ट कर देगा। अब जैसे ही जेनेटिक मटेरियल इंसर्ट हो गया, ठीक है, जैसे जेनेटिक मटेरियल क्या हो गया, इंसर्ट हो गया, अब ये जेनेटिक मटेरियल क्या करेगा, ठीक है, जेनेटिक मटेरियल क्या करेगा, इस ई कोलाई को, इस ई कोलाई को एज अ फैक्ट्री यूज करेगा, ठीक है, एज अ फैक्ट्री यूज करेगा और अपने जेनेटिक मटेरियल के एन नंबर ऑफ कॉपीज बना देगा, ठीक है, अपने जेनेटिक मटेरियल के एन नंबर ऑफ कॉपीज बना देगा। मतलब यहां पे भी एक जेनेटिक मटेरियल, यहां पे ऐसे एन नंबर ऑफ कॉपीज बनने लगेंगे। साथ ही साथ इसी का बॉडी यूज करके इसके ऊपर प्रोटीन भी बनाएगा वो, ठीक है, प्रोटीन की कवरिंग भी बना देगा। तो नॉर्मली ऐसा स्ट्रक्चर बना देगा ये अपना वापस।
ठीक है, ऐसा सा कुछ स्ट्रक्चर बना देगा और यहां से फिर ये एक न्यू बैक्टीरियोफेज बन के बाहर आ जाएगा, ठीक है, एक न्यू बैक्टीरियोफेज बन के बाहर आ जाएगा। ऐसे चल के इस वायरस की क्या होती है, ग्रोथ होती है, ठीक है, ऐसे चल के इस वायरस की क्या होती है, ग्रोथ होती है। तो अब हर्शी चेज एक्सपेरिमेंट में इन्होंने किया क्या, ठीक है, मैं आपको समझाता हूं। सो इन्होंने जनरल सा दो कैन सा लिया, दो कंटेनर लिया, ठीक है, ध्यान से सुनना, बहुत ही ज्यादा अच्छा एक्सपेरिमेंट है ये। पढ़ने के बाद, ये समझने के बाद आपको पता चलेगा कि हाँ भाई दोनों में दिमाग था, ठीक है, दोनों ने दोनों ने बहुत सारी चीजें की, अच्छी चीजें की। तो इन्होंने दो कंटेनर लिया, इस दोनों कंटेनर में उन्होंने कुछ चीजें डाली, ठीक है, कुछ चीजें डाली और उन चीजों के अंदर इन्होंने बैक्टीरियोफेज को ग्रो किया, ठीक है, उन्होंने क्या किया, इस बैक्टीरियोफेज को ग्रो किया। तो सबसे पहला जो कंटेनर है उसको मैं नाम दे देता हूं कंटेनर ए, ठीक है, सब जब सबसे पहला जो कंटेनर उसका नाम मैंने दे दिया कंटेनर ए, और दूसरा है कंटेनर बी, ठीक है। पहले कंटेनर के अंदर उसने रेडियो एक्टिव फास्फोरस डाल दिया, रेडियो एक्टिव फास्फोरस डाल दिया, क्या डाला, रेडियो एक्टिव फास्फोरस। और दूसरे कंटेनर में उसने रेडियो एक्टिव सल्फर डाल दिया, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। रेडियो एक्टिव क्यों डाला भाई, क्योंकि रेडियो एक्टिव वाली चीजों को डिटेक्ट करना बहुत ही ज्यादा इजी होता है, ठीक है, कोई भी चीज अगर रेडियो एक्टिव है ना तो आप उसको बहुत ही ज्यादा इजीली डिटेक्ट कर सकते हो। अब इसने दो चीजें यहां पे डाली है, यहां इस वाले सॉल्यूशन में यहां पे इसने क्या डाला है, रेडियो एक्टिव सल्फर डाला है, ठीक है, यहाँ पे क्या डाला उसने, रेडियो एक्टिव सल्फर डाला है, और इसके अंदर इसने क्या डाल दिया, रेडियो एक्टिव, सॉरी इसके अंदर रेडियो एक्टिव सल्फर डाला और इसके अंदर रेडियो एक्टिव फास्फोरस डाल दिया। अब जिसको नहीं पता उसको बता दूं कि जो डीएनए होता है, ये बात सुन लो कि जो डीएनए होता है, इस डीएनए का एक बहुत ही ज्यादा मेन कंस्टिट्यूएंट होता है फास्फोरस। क्या होता है, फास्फोरस, ठीक है, डीएनए का बहुत ही ज्यादा मेन कंस्टिट्यूएंट क्या होता है, फास्फोरस। मतलब डीएनए के अंदर बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ फास्फोरस मिलता है। साथ ही साथ प्रोटीन के अंदर सल्फर पाया जाता है, प्रोटीन के अंदर क्या पाया जाता है, सल्फर पाया जाता है। तो अगर मैं बात करूं इस बैक्टीरियोफेज की, इसके अंदर दोनों के अंदर मैंने क्या किया, बैक्टीरियोफेज को ग्रो कर लिया, तो यहां पे भी कुछ बैक्टीरियोफेज होंगे, बहुत सारे यहाँ पे भी बैक्टीरियोफेज होंगे, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे बैक्टीरियोफेज होंगे जो क्या होंगे, ग्रो होंगे। और इनका जो डीएनए है, अब देखो रेडियो एक्टिव सल्फर है, ठीक है, radioactive sulphur sorry radioactive phosphorus है, तो इस रेडियो एक्टिव फास्फोरस से जब इनका डीएनए बनेगा तो इनका डीएनए भी क्या हो जाएगा, रेडियो एक्टिव हो जाएगा, इनका डीएनए भी क्या हो जाएगा, रेडियो एक्टिव हो जाएगा। वैसे ही अगर मैं बात करूं इस वाले का, इस वाले अपना बैक्टीरियोफेज की, ठीक है, इस वाले बैक्टीरियोफेज की बात करूं तो यहां पे क्या प्रेजेंट है, रेडियो एक्टिव सल्फर प्रेजेंट है, और रेडियो एक्टिव सल्फर किसका मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, प्रोटीन का। इसका मतलब जब इसके अंदर इसका जो ये ऊपर वाला कैस्केड फॉर्म होगा ना, ऊपर वाली लेयर फॉर्म होगी, ये प्रोटीन से बनी हुई है, तो ये क्या हो जाएगी, रेडियो एक्टिव हो जाएगी। ये क्या हो जाएगी, रेडियो एक्टिव। मतलब इसके अंदर जो इसका जो डीएनए है वो नॉर्मल है, ठीक है, इसका डीएनए क्या है, नॉर्मल है, और साथ ही साथ इसका जो ऊपर वाले ये है प्रोटीन वाली लेयर है वो क्या है, नॉर्मल है। तो यहाँ पे रेडियो एक्टिव क्या है, इसका डीएनए रेडियो एक्टिव है, इसका डीएनए रेडियो एक्टिव है, और यहाँ पे इसकी प्रोटीन, इसकी जो प्रोटीन की कवरिंग है वो क्या है, रेडियो एक्टिव है। सही बात है, इतनी बातें क्लियर है। अब हमने इन्होंने क्या किया कि दो अलग अलग ई कोलाई लिया, यहाँ पे एक ई कोलाई और यहाँ पे एक ई कोलाई, और दोनों को, ठीक है, दोनों को क्या कर दिया, इसके अंदर इंसर्ट करने पे मजबूर किया। अब देखो ये वाला बैक्टीरियोफेज आएगा, ये वाला बैक्टीरियोफेज आएगा और ये इसके अंदर इंसर्ट करने की कोशिश करेगा, ठीक है, इसके अंदर क्या करेगा, इंसर्ट करने की कोशिश करेगा। और ये अपना जो डीएनए है, ठीक है, अपना जो डीएनए है, अभी हम लोग को पता नहीं है डीएनए, तो अपना जो जेनेटिक मटेरियल, हम लोग जेनेटिक मटेरियल बोलते हैं, तो अभी जो अपना जो जेनेटिक मटेरियल है वो क्या करेगा, इसके अंदर इंसर्ट कर देगा। सेम चीजें बैच बी वाला भी करेगा, ठीक है, इसको मैं ऐसा सा बना लेता हूँ, ठीक है, ये वाला जो बैक्टीरियोफेज है ये क्या करेगा, अपना जेनेटिक मटेरियल क्या करेगा, इसके अंदर इंसर्ट कर देगा। बाकी का जो चीज बची है, ठीक है, बाकी की जो बची हुई चीज है उसको वो क्या रह जाएंगी, बाहर रह जाएंगी। इतनी बातें क्लियर है। अब जब देखो अगर डीएनए ट्रांसफर होगा, ठीक है, अगर जब डीएनए ट्रांसफर होगा ई कोलाई में तो ये वाला ई कोलाई रेडियो एक्टिव हो जाएगा, और अगर प्रोटीन ट्रांसफर होता तो ये वाला ई कोलाई रेडियो एक्टिव हो जाता। जो भी ई कोलाई रेडियो एक्टिव होगा, ठीक है, जो भी ई कोलाई रेडियो एक्टिव होगा उससे हमको ये पता चल जाएगा कि अच्छा ये वाली चीजें ट्रांसफर हुई हैं। इतनी बातें क्लियर है, ये वाली चीजें ट्रांसफर हुई है। तो जनरली होता क्या है कि देखो डीएनए हमेशा बाहर रह जाता है और प्रोटीन की जो सॉरी अब डीएनए अंदर आ जाता है, अंदर आ जाता है, और जो प्रोटीन रहता है ना वो बाहर रह जाता है, ठीक है, जो ऊपर वाली जो लेयर होती है वो क्या हो जाता है, बाहर रह जाती है। तो जब दोनों साइंटिस्टों ने इसको डिटेक्ट किया, ठीक है, इसको जब पता लगाया कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट था, तो ये वाला जो बैच ए वाला जो रेडियो ई कोलाई था वो उनको रेडियो एक्टिव मिला, ठीक है, बैच ए वाला जो ई कोलाई था वो उनको रेडियो एक्टिव मिला, और बैच बी वाला जो रेडियो बैच बी वाला जो ई कोलाई था वो उनको रेडियो एक्टिव नहीं मिला। क्यों नहीं मिला भाई? क्योंकि प्रोटीन इसके अंदर गया ही नहीं, ठीक है, प्रोटीन यहाँ पे रेडियो एक्टिव क्या था, प्रोटीन था, लेकिन प्रोटीन इसके अंदर गया ही नहीं। यहाँ पे क्या गया, डीएनए गया। तो इसका डीएनए तो क्या था, नॉर्मल था ना, इसका डीएनए क्या था, नॉर्मल था, तो इसका मतलब ये वाला ई कोलाई क्या हुआ, रेडियो एक्टिव नहीं हो पाया। और यहाँ पे इसका डीएनए जो था वो रेडियो एक्टिव था, इसका डीएनए क्या था, रेडियो एक्टिव था, और डीएनए क्या हो गया, इसके अंदर इंसर्ट हो गया, जिसकी वजह से ये वाला जो ई कोलाई फॉर्म हुआ ना, ये क्या फॉर्म हुआ, रेडियो एक्टिव फॉर्म हुआ। इतनी बात क्लियर है। इसका मतलब यहां से ये ऐसा स्टैंप लग गया, ये चीज प्रूफ हो गई, ये चीज प्रूफ हो गई कि हाँ भाई डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है, डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है। समझ में आई बात? तो ऐसे तीन एक्सपेरिमेंट के थ्रू, इन तीन स्टेप्स ऑफ एक्सपेरिमेंट के थ्रू ये चीजें प्रूफ हो पाई कि हाँ डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है, ना कि प्रोटीन, ना कि आरएनए। इतनी बातें क्लियर है। तो जब जो नेक्स्ट टॉपिक है यानी डीएनए, कौन सा नेक्स्ट टॉपिक है, डीएनए रेप्लिकेशन और डीएनए पैकेजिंग, ठीक है, डीएनए पैकेजिंग और डीएनए रेप्लिकेशन, ये वाला देखो ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। जेनेटिक मटेरियल हमको पता चल गया, search for the genetic material में हम लोग को जेनेटिक मटेरियल पता चल गया कि डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है। तो इसके बाद जो नेक्स्ट वाला टॉपिक है वो हम लोग किसी दूसरे वीडियो में कंप्लीट करेंगे, दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। इतनी बातें क्लियर है। तो आई होप आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। अगर आपको चीजें पसंद आई, चीजें समझ में आई तो जरूर से वीडियो को लाइक जरूर से करना, ठीक है। कोई भी डाउट हो इस लेसन के थ्रू तो आप जरूर से आके मेरे Instagram पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, चीजें वहां पे मुझसे पूछ सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।